आजम के खिलाफ होगी कारवाई मा महीम राज़िबाल को लिखा गया पत्रा रामपुर में आज कॉंग्रेस की आलप संक्यक मामलों की प्रदीश सचे फैसल खान लाला ने पूरु मंत्री आजम खा के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है उत्तर पर्देश के मा महीम राज़िपाल रामनायक ने आजम खा के बिरुद बक्ति संपत्यों के मामले में जांच किरा कर दोसी पाई जाने पर कारवाई के लिए पत्र लिखा था राम नाइक ने फैजल लाला के लिखे पत्र पका संग्या लेते हुए आजम खां के खिलाप जांच बठा दिये है देखिए वफ मिनिस्टर रहते आजम खान ने जन्पद रामपूर के अंदर तमाम वफ की संपत्यों पर अवैद कब्जे कर लिये एक वफ की प्रॉपर्टी है 157 यतीम खाना रामपूर उसमें 40 से अधिक परिवारों को बलपूरवक पुलिस ने मार कर बाहर निकाल दिया और उस प्रॉपर्टी पे आजम खान को कब्जा दिला दिया वहाँ आजम खान का नीजी स्कूल बनाया जा रहा है एक वफ की प्रॉपर्टी है 72 और एक है 204 टंडा के अंदर ये वफ की दोनों संपत्यां एक इदगा के नाम से है वफ की हुई और एक मस्जिद कोना के नाम से वफ की हुई है इन दोनों संपत्यों से वफ बोर्ट को 8,75,000 रुपे सलाना की आम दनी थी इस प्रॉपर्टी को जोहर ट्रस को अवैद रूप से अवंटित कर दिया गया कुल एक रुपे सलाना में ये मामला है और दूसरा 26 ए यूसुफ गार्डन के पास एक वफ की संपत्ती है इसको आदम खान ने अपने करीबी संयोगी शाजेब खान और उनकी पतनी नर्गीस के नाम करा दिया और अपने बेटे को सिलिपिंग पाटनर बना दिया इसके अंदर और उस पूरी वफ की प्रॉपर्टी को 3.5 एकड भूमी है वो करोडों रुपे की उसको इन्होंने बेच कर प्लॉटिंग कर दी और करोडों रुपे अरजित कर लिये साथ ही रामपूर के अंदर जितने सरकारी भवन है वो सब इन्होंने कौरोडियों के दाम अपने जोहर ट्रस के नाम करा दिया कि दूसरी ओर आज हमने मीडिया से सहयोग मांगा है कि हमें बदनाम किया जा रहा है हमें साजिसों के तहत फसाये जा रहा है रामपूर से टीवी हंटेट के लिए आसुन अजीचा